जैगुजरंग वली की दोस्तों कैसे हूँ आप सब नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है आप ही के अपने यूट्यूब चैनल में आज मैं फिर आपके सब के सामने हूँ आज की वीडियो में हम बात करेंगे अगर आप वीडियो अच्छी लगती है तो अभी से लाइक किजिए और अभी तक आपो अपने अंभी जकर को अच्छी में और अउम महलें चोटी लाइक हर क्ली में मौझुद है बल्कि जीवन में भी वर किसी के लिए मौझूद रहती है नमस्कार दोस्तो आज हम आपके लिए बहुती जबर्दस वीडियो लेकर आए हैं खूब पैसा कमाना है तो इस जगर रख दे पांच इलाइची पैसों से भर जाएगा आपका घर आज की वीडियो में दोस्तो इस दुनिया में जितनी भी चीजे हैं वे अपने आप में बहुत खास विचमतकारी हैं दोस्तो अगर आपके जीवन में धनकी बहुती ज़्यादा हानी होती है और धनकमानी की मनों कामना आपके मन में जियों की तियों है तो आप वीडियो में जो हम आपको उपाय बता रहे हैं इस उपाय को एक बार अवश्य करके देखिए आपका जीवन ना बदल जाए तो कहना हम आपको कुछ खास उपाय बताएंगे इन उपाय बताने के बाद आप हैरान हो जाएंगे कि आपके लिए यह बहुती फाइदर्मद हो सकती है छोटी सी इलाइची अगर आप अपना घर और अपने तिजोरी को नोटों से बढ़ा रखना चाहते हैं तो आप एक उपाय अवश्य करना चाहिए आपको पांच छोटी इलाइची अपने पर्स में रखने चाहिए और यह बहुती आसान और अच्छोग उपाय है इस उपाय को आप एक बार जि जोतिस के अनुसार आज मैं आपको इलाची के उपाय बता रहा हूँ जो आपको जीवन में सुक्र और संपत्ति को बढ़ाने का काम करेंगे अगर आप अगर बात की जाए शुक्र के उपाय के बारे में तो अगर आप शुक्र ग्रह को अच्छा रखना चाहते हैं यानि कि जीश किसी व्यक्ति का शुक्र अच्छा रहता है उसको कभी भी पैसों के संबंद में कभी भी कोई चिंता नहीं होती है उसे हर प्रकार के शुक्र सुविदा और आराम मिलता है क्योंकि शुक्र को हम ऐसा आराम देने वाला शुक्र संपर्दी देने वाला ग्रह मानते हैं जो कि आप सभी के लिए फाइदेवन होता है, दोस्तों सुक्षम्रद्धी और धन हर जक्ति चाहता है, अगर आप खुब सारा पैसा चाहते हैं, बंगला गाड़ी सब चाहते हैं, तो आपको अपने शुक्र ग्रय को मजबूत करना चाहिए, क्योंकि शुक्र ग्रय हर प्रका पानी में आदा होने तक उसे उबाल ले, फिर इस पानी को अपने नहाने वाले पानी में मिला करके श्नान करें, श्नान करते वक्त पवित्रता का ध्यान रखें, वह आंसे जुड़े मामले हो, क्या धन संबंदी मामले हो, यह उपाई बहुती लावकारी है, तो इस बहुती हो अलके कि खहने से पहले एक हरे रंगा कपडा लेना है, आप चाहने तो छोटा खुता कपडा भी लेसकते हैं, तो हरे रंग कपडा लेने के बाद आपको एक फ्रिया होरे सब्सुराय को नहीं मिला गर्ज़ प्र сн裏श्स अर्ले दिन अकले अवार्ज़ लेना, या बहुतिक और शटिक हर प्रकार की आपको सुक्स उविदा मिलने लगती है, यह बहुती आसान लेकिन कारगर उपा है, आपकी दरदेता यानि की गरीबी दूर करना चाहते हैं, तो आपको क्या करना चाहिए, इसके लिए आपको सबसे पहले किसी भी गरीब या दरिदर व ब्यक्ति आपको मिल जाता है, तो आपको उसे एक शिक्का दान करना है, साथी कुछ ईलाची के खाने के लिए दाने भी देने हैं, आपको अपने परश में रख लेना है. दोस्तो कमेंट बॉक्स में जैबाजरंक बली अवश्य लेके और वीडियो को जरूर लाइक करें, आप चाहें तो उस दरिद्र व्यक्ति से पहले ही बात बोल सकते हैं कि कल मैं आपको एक सिक्का और ये कुछ दूँगा, आप मुझे ये सिक्का वापस कर देना, आप उसके बात चाहें तो उसे दिर्ग धरक्षना भी दे सकते हैं, यानि जबी ही रह गई है, तो इस उपाय को अवश्य करना चाहिए, अगर आप किसी महत्वपूर्ण कारे से भी बाठ जा रहे हैं, तब भी आप इस उपाय को कर सकते हैं, आपको क्या करना है, प्रातकार उठ जाने के बाद आपको तीन एलाची लेनी है, तीन एलाची लेने के आपको अपने दाए हात में इसे ले लेना है, दाए हात में लेने के बाद आपको अपनी मुठी में इसको बंद कर लेना है, और आपको श्री श्री बोलना है, श्री श्री ऐसे बोलना है, वे श्री श्री बोलने के बाद फिर से आप खोल ले, आपको ये श्री श्री 108 बार बोलना है और इसके बाद आपको अपनी मुठी को खोल लेना है और इसके बाद आप इस इलाइची को खा ले खाने के बाद आप जिस भी कारे पर जा रहे हैं जो भी कारे में आप सोच रहेते वह उपाय आप करते हैं इस उपाय से आपको सपलता जरूर मिलेगी कितनी बार आ शूकलपक्ष और क्रिशन पक्ष आपको अपने पंचांग के कलेंडर में देख सकते हैं किसी विद्वान पंदर से पूछ सकते हैं तो इसे आपको जब भी शूकलपक्ष आता है किसी भी महिने का उसमें आपको पर्थम यानि सबसे पहला जो गुरुवार पड़ेगा यह उ प्रकार की मिठाई कर देनी हर इसके बाद इसे साती ही आपको एक दीपक भी खरिद लेना है आप जो दो इलाइची लेकर आए थे जो आपने से खरीदा था इसे दीपक में डाल दे और सुद्य देशी गी डाल दे अब आपको मंदिन में जाने के बाद आ양 आपके पास करने के बाद आपको उस मंदिन में जल अर्पित कर देना है यह उपाय आप गुरुवार और शुकरवार के कर सकते हैं यदि विवा में अर्चन आ रही है तो आप इस उपाय को गुरुवार को करें और यदि आपके शाधी सुधा जिंदगी में कोई प्रॉब्लम आ रही है तो आप इस उपाय को शुकरवार के दिन करें यदि शाधी में आ रही बादाव को दूर करना चाहते हैं अगर पती पत्नी के बीच फ्रेम संबंद स्थापित करना चाहते हैं तो यह उपाय बहुत ही आसान है अगर आप किसी का भी वशीकन करना चाहते हैं वसमें अगर आ आप वशिकन करना चाहते हैं, उसके बदन से इन तीन इलाइची को परस करा ले और उसके बाद आप इसे अपने पल्लू के रूमाल में बांध करके अपने पास रख ले आपके बीच में बहुत ही जल्दी सामझस से हो जाएगा और आपसी प्यार भढ़ने लगेगा ज़िए आप ऐसा नहीं कर पाते हैं या आप नहीं करना चाहते हैं तो इसके लिए आप एक और उपाय कर सकते हैं यह उन वक्तियों के लिए है जो स्टूडेंट है यानि कि जो पढ़ाई में सफलता प्राथ करना चाहते हैं तो आप इने पीपल के पेड़ के नीचे रख दे और अपने शिक्षा के पढ़ती अनियानी पढ़ाई के पढ़ती काम ना करते हुए इसे वहां रख दे और घर आ बस पयासान और अचूब के उपाई है अगर आप भी चाहते हैं पृपिश्रा में अच्छे नंबर तो आपको यह उपाई अवश्यक करना चाहिए इसके लिए आपको यह उपाई आपको गुरुवार को करना है इसके लिए क्या करना है यह यह नि вас बिना कोई करम तूटे पाँच गुरुवार तक लगातार ये उपाय करना है किसी गरीब यक्ठी को कम से कम पाँच बार आपको दूद पिलाना है इस उपाय से आपको लाब अवश्य होगा अगर बात की जाए लाउ्ट उपाय के बारे में आपके वेतन और प्रमोशन के बारे में अगर आप चाहते हैं कि आपको वेतन मिले, अच्छा वेतन मिले, प्रमोशन हो और आपकी इनकम बड़े, या अगर आप चाहते हैं तो आपको लाग मेहदत करने के बाद भी मंचा वेतन या प्रमोशन नहीं मिल रहा है, तो इस उपाय को आप अब अश्या आजमाए, आसे ही बहुत ही आसान है और अचूख है, इससे आप एक बात अवश्या आजमाए, इससे आपको सब परकार की सफलता है, तो मिलती ही है, साथ ही साथ आपकी दंसंबंदी सभी समश्याई भी खतम हो जाती है, तो दोस्तो आज की इस वीडियो में मैंने आपको बताये, इलाज ची में लिखते रहें, जाए बजर्ण बनी!